अगर आप एक Instagram यूजर सो Instagram को यूज करते हो और उस पर आप पोस्ट भी upload करते हो आपकी पोस्ट पर ज़्यादा like नहीं आते हैं, आपकी पोस्ट को लोग comment नहीं करते हैं आपकी जो पोस्ट होती है वो viral नहीं होती है आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि आप क्या मिश्टेक करते हो आपको किस तरह से अपनी पोस्ट को अपलोड करना चाहिए हैश्टेक कौन से यूज करने चाहिए और आप यहाँ पर क्या मिश्टेक कर रहे हो जिसवज़ा से आपकी जो पोस्ट पर like, comment और आपकी जो पोस्ट है वो वाइरल नहीं हो रही है और feed पर भी उसको दिखाया नहीं जाता है इन सभी चीजों के बारे में गर आप जानना चाहते हो और अपनी पोस्ट को वाइरल कराना चाहते हो 2022 में तो आप हमारी इस वीडियो को end तक देखें इसकीप करके न देखें जो हम तरीका बताएंगे उसको follow करें उसके बाद में जो है आपकी जो post होगी उस पर reach आएगी और वो viral हो जाएगी वीडियो स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम जान लेजे मेरे नाम है शाहिद और आप देख रहे हैं शाहिद SS YouTube चैनल चैनल पर नहीं हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ओल पर प्रेस कर लो ताकि आने वारी वीडियो के अपडेट आपको मिलती रहे तो चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तों जब आप अपने इस्टाग्राम पर किसी भी पिच्चर को पोस्ट करते हो कोई भी फोटो को अपलोड करते हो अपने अकाउंट के अंदर तो वहाँ पर आपकी किसी भी कैटेगिरी की वो फोटो हो सकती है जैसे कि आप ब्यूटिशन का जहां पर पिच्चर डालते हो ब्यूटिशन वाली पिच्चर डालते हो जैसे कि हैनकट वगेरा की या फिर उसी में मैकप वगेरा की या कुछ भी आप इस तरह की पिच्चर अपलोड करते हो आप शायरी करते हो आपको शायरी पसंद है आप शायरी वाली पिच्चर अप्लोड करते हो या फिर किसी और जैसे के फूड बगेरा की करते हो कि आपका जो कैटेगरी है वो फूड वाली है तो आपकी किसी भी कैटेगरी की पिच्चर है आप वहाँ पर अप्लोड कर रहे हो तो सबसे पहले जो तरीका होता है कि हम जो है जो पिच्चर अप्लोड कर रहे हैं उसका हम कैप्शन डालेंगे जो कैप्शन डालना होता है हमें वो डालेंगे और उसी के नीचे हम हैश्टेग जरूर डालेंगे उसी के हिसाब से वो पिच्चर जो हम डाल रहे हैं उसी के अक हैस्टेक नहीं लगाओगे तब तक आपकी जो picture होगी वो करेगा आपको फॉलो भी करके जाएगा comment like वहाँपर आपको मिलेंगे तो आप जो है यहाँ पर mistake यह करते हो कि अपनी picture को जल्द बाजी में upload करते होते हो only caption डाल के hashtag नहीं लगाते हो तो आपको hashtag लगाना चाहिए चाहिए आप किसी भी category पर काम कर रहे हो किसी भी category की picture upload कर रहे हो तो यह चीज आपको ध्यान रखनी है तो I hope कि आपको यह वीडियो अच्छे लगी होगी आपको पसंद आई तो इसको like करें share करें मेरे channel को subscribe करने ना भूलें तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में